भारतीय औषधि महानियंत्रक डीसीजीआई ने भारतीय सीरम संस्थान को ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय द्वारा विकसित कोविड 19 वैक्सीन कोविशील्ड के मनुष्य पर दूसरे और तीसरे चरण के परीक्षण की अनुमति दे दी है। महानियंत्रक डॉक्टर वी जी सोमानी ने कोविड 19 के बारे में विशेषज्ञ समिति की सिफारिशों के आधार पर गहन मूल्यांकन के बाद भारतीय सीरम संस्थान को कल यह मंजूरी दी। इसके साथ ही केंद्र सरकार ने सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों से कहा है कि अस्पताल में भर्ती कोविड रोगियों को स्मार्टफोन और टैबलेट के साथ रखने की अनुमति दी जाए। स्वास्थ्य मंत्रालय में स्वास्थ्य सेवाओं के महानिदेशक डॉक्टर राजीव गर्ग ने राज्य सरकारों को इस आशय का पत्र लिखा है। अब कोविड रोगी वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए अपने परिवार और दोस्तों से बातचीत कर सकेंगे। इससे उन्हें मानसिक दबाव से उबरने में मदद मिलेगी। हालांकि अस्पताल वार्ड में मोबाइल फोन की अनुमति है, लेकिन कुछ रोगियों के परिजनों ने सरकार को लिखा था कि अस्पताल प्रशासन रोगियों को मोबाइल फोन की अनुमति नहीं दे रहा है। कोरोना को लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय ने देश में आने वाले अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। ये 8 अगस्त से लागू होंगे। इनके तहत यात्रियों को यात्रा से कम से कम बहत्तर घंटे पहले स्वघोषणा online portal New Delhi airport पर देना होगा। उन्हें इस पोर्टल पर यह शपथ पत्र भी देना होगा कि वे अनिवार्य रूप से चौदह दिन तक क्वारंटीन में रहेंगे। इसमें सात दिन की इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन का उन्हें भुगतान करना होगा। सात दिन तक वे घर पर आइसोलेशन में रहेंगे। गर्भवती महिलाओं, गंभीर बीमारी और परिवार में मृत्यु की स्थिति में घर पर चौदह दिन तक क्वारंटीन की अनुमति होगी। यात्रियों के गंतव्य तक पहुंचने पर नेगेटिव आरटीपीसीआर जांच रिपोर्ट प्रस्तुत करने पर इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन से छूट मिल सकती है। वहीं उत्तराखंड में कल जारी हेल्थ बुलेटिन के अनुसार कोरोना संक्रमितों की संख्या सात हजार पाँच सौ तिरानवे हो गई है। इनमें कुल एक्टिव केस तीन हजार बत्तीस हैं, जबकि चार हजार चार सौ सैंतीस लोग स्वस्थ हो चुके हैं, जबकि छियासी कोरोना संक्रमितों की मौत हो गई है।